जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपनी daily current affairs की क्लास पर। आज है 7 दिसंबर 2023 और 7 दिसंबर 2023 से रिलेटेड जितनी भी इंपॉर्टेंट current affairs होने वाली है उसे मैं आप लोगों के लिए डिस्कस करने वाला हूं। तो आज का सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर यह रहा। हाल ही में मिजोरम के नए मुख्यमंत्री कौन बने? आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स पे देना है। Who has become the new chief minister of Mizoram? तो दोस्तों मिजोरम के जो नए चीफ मिनिस्टर बने हैं इनका नाम है लाल डुहुमा। क्या नाम है इनका? लाल डुहुमा नाम है। पहले चीफ मिनिस्टर मिजोरम के जोरमथांगा थे, लेकिन जोरमथांगा की जगह अभी यहां पर लाल डुहुमा मिजोरम के नए यहां पर चीफ मिनिस्टर बने हैं। आइए यहां पर देखते हैं लाल डुहुमा को। आप इमेज में लाल डुहुमा को देख पा रहे हैं। अब आपसे यह पूछा जा सकता है, कल भी मैंने आपको बताया था कि जो मिजोरम में कौन सा दल ने बहुमत साबित किया है, कौन से दल यहां पर सबसे ज्यादा सीट जीता है, तो इस दल का नाम है जेडपीएम, जिसे हम बोलते हैं जोरम पीपल्स मूवमेंट बोलते हैं। तो दोस्तों मिजोरम में टोटल सीटों की संख्या 40 है और उसमें 27 सीट यहां पर 27 सीटें जीत करके राज्य में जीत हासिल की है जेडपीएम ने हासिल की है। दोस्तों लाल डुहुमा कल 8 दिसंबर को सीएम पद की ओथ लेने वाले हैं, शपथ लेने वाले हैं। और दोस्तों यहां के मिजोरम के जो राज्यपाल हैं कंभमपति, वो यहां पर इनको शपथ दिलाएंगे। 8 दिसंबर को यहां पर इन्हें शपथ दिलाने वाले हैं। देखिए बहुमत का आंकड़ा चाहिए किसी भी पार्टी को, वो होता है जितनी भी टोटल संख्या होती है उसके आधे से एक ज्यादा। तो यहां पर 21 बहुमत का आंकड़ा चाहिए और इनके पास तो 27 सीटें हैं, तो ये आराम से सरकार बना रहे हैं। और 21 का आंकड़ा चाहिए होता है, इनके पास 27 सीटें हैं। लाल डुहोमा किनका स्थान लेंगे? जोरमथांगा का स्थान लेंगे। ये भी आपसे पूछा जा सकता है, जोरमथांगा का ये स्थान लेंगे। ठीक है, चलिए दोस्तों यहां पर जो जोरमथांग जेडपीएम पार्टी है तो इसके बारे में और भी इंपॉर्टेंट डिटेल समझते हैं, कब स्थापित हुआ, क्यों स्थापित हुआ। तो जेडपीएम की स्थापना 2017 में हुई है, लेकिन इसे रजिस्टर्ड किया गया था 2019 में, 2019 में रजिस्टर्ड किया गया। लाल डुहोमा की ही लीडरशिप में ऐसे वहां की छह रीजनल पार्टियां हैं जिन्होंने मिलाकर के जेडपीएम बनाया है, जोरम पीपल्स मूवमेंट बनाया है। और इसके जेडपीएम के प्रेसिडेंट में अध्यक्ष भी लाल डुहोमा है। मैंने आपको कल ही बता दिया था कि यही चीफ मिनिस्टर बनने जा रहे हैं, यही यही जेडपीएम के अध्यक्ष है और यही यहां पर पीएम भी बनेंगे। अब दोस्तों बात यहाँ पे मिजोरम की आई है तो मिजोरम के बारे में सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स को समझते हैं। तो मिजोरम कहां पर है? मिजोरम देखिए कहां पर है, ये है मिजोरम।
मिजोरम की सीमा मणिपुर से लगती है, असम से लगती है और त्रिपुरा से भी लगती है। और दो इंटरनेशनल बाउंड्री हैं, पहला है म्यांमार और दूसरा यहाँ पे बांग्लादेश। तो इस प्रकार से मिजोरम की सीमाओं के बारे में आपने जान लिया। मिजोरम की कैपिटल क्या है? मिजोरम की कैपिटल है आइजॉल, ठीक है। 1987 में मिजोरम का स्थापना हुआ था। कंबमपति हरिबाबू यहाँ के गवर्नर हैं। यहां पर आप मिजोरम के राज्यपाल को देख पा रहे हैं, जो कल 8 दिसंबर को शपथ दिलाने वाले हैं। समझ गए आप। यहां पर हिमालयन सीरो, यहाँ का राज्य का जो पशु है, स्टेट एनिमल है, आप यहां पर देख पा रहे हैं हिमालयन सीरो, ये मिजोरम का स्टेट एनिमल है, ठीक है। मिजोरम के सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? ये है ब्लू माउंटेन। क्या है? ब्लू माउंटेन है। यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है, पहला है मुरलेन नेशनल पार्क और दूसरा है फोंगपुई राष्ट्रीय उद्यान। तो दो नेशनल पार्क आपको यहां पर मैंने बता दिया, ठीक है। चलिए मिजोरम से रिलेटेड current affairs को डिस्कस करते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि एंथूरियम महोत्सव कहां पर मनाया जाता है, तो एंथूरियम महोत्सव मनाया जाता है मिजोरम राज्य में, सेलिब्रेट किया जाता है। इसके अलावा मिजोरम का पहला ओडीएफ प्लस गांव कौन सा बना था, इसका क्या नाम है? तो इसका नाम है दक्षिण माओबुआंग। दक्षिण माओबुआंग मिजोरम का पहला ओडीएफ प्लस गांव बना है। समान नागरिक सहायता यूसीसी को यहां पर नकारने वाले के लिए इन्होंने जो प्रस्ताव है इसे पारित किया था। यहां पर एक उड़ने वाली गेको नाम की, यहां पर उड़ने वाली एक गेको प्रजाति है, यहां पर आप छिपकली देख पा रहे हैं और ये है, इसका नाम है गेको मिजोरामेंगिसस, ठीक है, इसका नाम है गेको मिजोरामेंगिस। ये उड़ने वाली छिपकली है, इसका नाम है गेको और ये कहां पर पाई जाती है? मिजोरम में पाई जाती है। दोस्तों आप सभी यहां पर देख रहे हैं 7 दिसंबर 2023 के इंपॉर्टेंट daily current affairs और मैं हूं आप सभी का Raja Gupta, जो लगातार आपको कितने दिनों से 732 दिनों से लगातार आपको current affairs पढ़ा रहा हूं। 732 डेज से लगातार आपको current affairs पढ़ा रहा हूं। यहां पर आपको स्टैटिक जीके मिलता है, आपको सबसे कम समय में क्लास मिलती है और यहां पर आपको जो नॉलेज फैक्ट्री, परीक्षा संजीवनी, ये सब कुछ मिलता है। पीडीएफ आपको Raja Gupta current affairs हमारे टेलीग्राम चैनल से मिलेगा। हमारा दूसरा माध्यम भी है जो है Studykar application. Studykar application को आपको डाउनलोड करना है गूगल प्ले स्टोर से। गूगल प्ले स्टोर में जाकर के सर्च करना है। इसके अलावा इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, कमेंट बॉक्स में दिया गया है। यहां पर आप जाएंगे पीडीएफ क्लास नोट्स, आप किसी भी महीने का किसी भी दिन का आप आराम से पढ़ सकते हैं। यहां पे पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, टेलीग्राम में आपको ढूंढना पड़ सकता है। इसके अलावा दोस्तों नवंबर महीने की जो इंग्लिश मैगजीन है वो भी लॉन्च हो गई है, आज लॉन्च हो जाएगी 11 बजे तक, आप उसे डाउनलोड कर लीजिएगा।
आप Studykar Application पे ई बुक सेक्शन में जाएंगे तो यहाँ पर आपको हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम में मैगजीन आपको दिखेगी और ये सैंपल्स है हमारी ई बुक के। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू, किस राज्य सरकार ने पंजोखरा गांव का नाम बदलकर पंजोखरा साहिब कर दिया है? Which state government has renamed Panjokhra village as Panjokhra Sahib? तो दोस्तों पंजोखरा जो गांव है इसका नाम बदला है पंजोखरा साहिब में, ये हरियाणा राज्य ने किया है। किस राज्य ने किया है? हरियाणा राज्य ने पंजोखरा गांव का नाम बदलकर पंजोखरा साहिब कर दिया है। ठीक है, तो दोस्तों हरियाणा सरकार ने अंबाला, अंबाला छावनी क्षेत्र है, अंबाला विधानसभा क्षेत्र है, वहां पर एक बहुत ही हिस्टोरिकल प्लेस है, वो है पंजोखरा। अब इसका नाम पंजोखरा साहिब कर दिया है, ये बात आपको याद रखनी है। ठीक है, तो केंद्र सरकार से गांव का नाम जो है अभी इसकी अनुमति मिलनी है, अनुमति मिल ही जाएगी। तो पंजोखरा साहिब हो गया है। हरियाणा सरकार ने अपनी अधिसूचना जारी कर दी है, अभी केंद्र सरकार से यहां पर अनुमति मिली जाएगी, परमिशन मिल ली जाएगी। ठीक है दोस्तों, यहां पर आपको पंजोखरा साहिब नाम का गुरुद्वारा देखना देखने को मिलेगा, जो बहुत ही शानदार, मतलब बहुत सुंदर है ये। और ये जगह यहां पर इसी के, इसी गुरुद्वारे के नाम पर इस गांव का नाम बदला गया है। जो सिखों के आठवें गुरु हैं, इनका क्या नाम है? हरकिशन साहिब। हरकिशन साहिब जी सिखों के आठवें गुरु हैं। यही इनकी चरण स्थली रही है और इन्हीं के याद पर, इन्हीं की याद पर इसे यहां पर बनाया गया है। दोस्तों बहुत सारे नाम बदले गए हैं और बहुत सारे नामों के मैं आपको यहां पर बताने वाला हूं कि कौन सा नाम क्या बदला गया है, आइए देखते हैं। ठीक है, तो दोस्तों फिरोजाबाद जो कि उत्तर प्रदेश में है, इसका नाम बदलकर चंद्रनगर किया गया है। आयुष्मान भारत स्वास्थ्य और कल्याण केंद्र अब हो गया है आयुष्मान आरोग्य मंदिर हो गया है। अहमदाबाद दिल्ली संपर्क क्रांति एक्सप्रेस, इसका नाम बदलकर अक्षरधाम एक्सप्रेस किया गया है। राष्ट्रपति भवन में है मुगल गार्डन, नाम चेंज करके अमृत उद्यान किया गया है। हॉकी स्टेडियम है राय बरेली में, अब ये हो गया है Rani's girls hockey turf. Rani Rampal जो कि भारत की हॉकी प्लेयर हैं, उनके नाम पर ये नाम बदला गया है। अल मिनहाद जो कि यूएई में है, इसे हिंद शहर किया गया है। चर्च गेट रेलवे स्टेशन जो कि मुंबई में है, अब ये हो गया है चिंतामन द्वारकानाथ देशमुख स्टेशन। ठीक है, चलिए परीक्षा संजीवनी ले लीजिए हरियाणा राज्य से रिलेटेड current affairs. तो हॉट बैलून परियोजना टूरिस्टों को आकर्षित करने के लिए हरियाणा में स्टार्ट की गई है हॉट बैलून परियोजना। हाल ही में हरियाणा राज्य ने फैसला किया है कि हुक्का बार पर प्रतिबंध लगाया है, लेकिन गांव के क्षेत्रों में हुक्का बार चलता रहेगा। आइए देखते हैं question number three, third question आप सभी के स्क्रीन पर ये रहा। Forbes 100 most powerful women list में कितनी भारतीय महिलाओं को शामिल किया गया? How many Indian women have been included in the Forbes 100 Most powerful women list. तो दोस्तों यहाँ पे चार महिलाओं को शामिल किया गया है फोर्ब्स के द्वारा। 100 सबसे शक्तिशाली जो वीमेन्स लिस्ट में हमारी भारत की चार महिलाओं को शामिल किया गया है। तो इन चार लिस्ट में मैं आपको बताता हूं, सबसे पहले नंबर पे आती है भारत की फाइनेंस मिनिस्टर, इनका नाम है निर्मला सीतारमन, जो कि 32वें स्थान पर है। लगातार पांचवी बार इस लिस्ट में इन्हें शामिल किया गया है। निर्मला सीतारमन भारत की वित्त मंत्री हैं, इन्हें शामिल किया गया है। फिर अगला नंबर आता है 60 नंबर, रैंक नंबर 60, रोशनी नाडर मल्होत्रा का, जो कि एसएल कॉर्पोरेशन की सीईओ हैं। फिर 70 नंबर आता है सेल की चेयरपर्सन सोमा मंडल जी का, रैंक नंबर 70 है। और फिर अगला नंबर आता है बायकॉन, जो कि फार्मास्यूटिकल कंपनी है, और इनका नाम है मजूमदार शाह, इनका रैंक है छिहत्तर, सेवेंटी सिक्स टाइम्स, ठीक है। तो ये है बायकॉन की फाउंडर किरण मजूमदार शाह। दोस्तों सबसे पहले स्थान पर कौन आता है? तो जर्मनी की है, यहां पर देखिए उर्सुला वॉन डेर लेयन, और सेकंड नंबर पे है क्रिस्टीन लेगार्ड जो कि फ्रांस की हैं। कमला हैरिस जो कि अमेरिका की उपराष्ट्रपति हैं, ये थर्ड प्लेस पर आती हैं। टॉप 10 आप लिस्ट देख रहे हैं। मैंने आपको चारों भारतीय महिलाओं के बारे में भी बता दिया और मैंने आपको यहां पर टॉप पावरफुल महिलाओं के बारे में भी बता दिया। अब दोस्तों बारी है भारत की रैंकिंग विभिन्न सूचकांक में। तो वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स में भारत का स्थान 67 है। वैश्विक शांति सूचकांक में भारत का स्थान 126 है। विश्व निवेश रिपोर्ट में भारत का स्थान 7 है। ग्लोबल रिमोट वर्क इंडेक्स में हम किस प्लेस पर हैं? सिक्सटी फोर्थ प्लेस पर हैं। ग्लोबल हंगर इंडेक्स में हम किस स्थान पर हैं? 111वें स्थान पर हैं। दुनिया के अमीर शहरों में मुंबई को स्थान मिला है, दिल्ली को स्थान मिला है। ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स में हम थर्ड प्लेस पर हैं। आपराधिक देशों की रैंकिंग में हमारा स्थान 77 है और फ्रीडम हाउस इंडेक्स में हम 66 प्लेस पर हैं। हमने आपको पूरा इंडेक्स भी बता दिया। अब आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन में तैनात होने वाली भारतीय सेना की पहली महिला चिकित्सा अधिकारी कौन बनी है? Who has become the first women medical officer of Indian Army to be deployed in Siachen, the highest battlefield? Siachen दुनिया का सबसे ऊंचाई वाला युद्ध क्षेत्र है जो कि लद्दाख में आता है। सियाचिन कहां पर आता है? सियाचिन लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश पे आता है। और यहां पर जो है गीतिका कौल को, यहां पर गीतिका कौल को क्या किया गया है? पहली महिला चिकित्सा ऑफिसर अपॉइंट किया गया है। ठीक है, दीपिका मिश्रा को यहां पर वायुसेना के द्वारा अभी सम्मानित किया गया है। वायुसेना ऑफ वायुसेना के द्वारा यहां पर सम्मानित किया गया है। गीता राणा लद्दाख में पोस्टेड पहली महिला है। और पहली महिला स्काई डाइवर कौन है? पहली महिला स्काई ड्राइवर कौन है? ये है लांस नायक मंजू।
अब गीतिका कौल पर आते हैं। तो कैप्टन गीतिका कौल दुनिया के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन पे तैनात होने वाली सबसे पहली महिला चिकित्सा ऑफिसर है, ये बात आपको समझ में आ गई है। दोस्तों सियाचिन बैटल स्कूल में इनका सफलतापूर्वक ट्रेनिंग हो चुका है और ये यहाँ पे जाके अपॉइंट हुई हैं। आप यहाँ पे गीतिका कौल को देख नहीं पा रहे क्योंकि इन्होंने पूरा अपने आप को कवर किया हुआ है। सियाचिन जगह है, माइनस फिफ्टी एट डिग्री सेल्सियस यहाँ पे तापमान होता है। ठीक है दोस्तों, परीक्षा संजीवनी 2023 को डिस्कस करेंगे, जो प्रथम महिलाएं हैं एक बार उसे डिस्कस करते हैं। तो हमने अभी दो दिन पहले ही पढ़ा था, भारतीय वानिकी अनुसंधान शिक्षा परिषद की पहली महिला महानिदेशक, तो ये कौन है? इनका नाम है कंचन देवी है। ठीक है, इसके अलावा भारतीय सशस्त्र बल में भारत की, देखिए भारतीय सशस्त्र बल में भारत की पहली महिला सहायक डी कैंप मनीषा पाणी है, जो कि ओडिशा को बिलोंग करती हैं। किसको बिलोंग करती हैं? ओडिशा राज्य को बिलोंग करती हैं। इंडियन एयरफोर्स की फ्रंट लाइन कॉम्बैट यूनिट की कमान संभालने वाली पहली महिला कौन है? शालिजा धामी है। ठीक है, शांति श्री धुलीपुड़ी पंडित जेएनयू की पहली महिला कुलपति है। जम्मू कश्मीर की पहली बस चालक पूजा देवी है। भारत की पहली महिला लड़ाकू विमान पायलट भावना कांत हैं और भारत की पहली महिला एम्बुलेंस ड्राइवर एम वीरा लक्ष्मी है। तो यहां पर आपको सारी मैंने इंपॉर्टेंट पॉइंट समझा दिए हैं। ओके, चलिए, हीना जायसवाल वायुसेना की पहली महिला फ्लाइट इंजीनियर है। दोस्तों अब आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर पांच पर। पांचवा प्रश्न आप सभी के स्क्रीन पर यह रहा, भारत सरकार के किस मंत्रालय ने ग्राम मंच एप्लीकेशन को लॉन्च किया है? Which ministry of the government of India has launched the Gram Manch application? तो ग्राम मंच एप्लीकेशन को पंचायती राज मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है। मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज के द्वारा यहां पर लॉन्च किया गया है। दोस्तों ग्राम पंचायत ने इसे क्यों लॉन्च किया है, पंचायती राज मंत्रालय ने क्यों लॉन्च किया है? ताकि जो स्थानीय योजनाएं हैं, ठीक है, स्थानीय योजनाएं लोगों को पता चल सके, उनको यहाँ पे प्रमोट किया जाए ग्राम मंच के माध्यम से। सूचना प्रणाली एप्लीकेशन है, इंफॉर्मेशन मिलेगी यहां से, ठीक है। तो जितनी भी वहां पे चल रही योजनाएं हैं रीजनल तौर पर, इस एप्लीकेशन के माध्यम से यहां पर लोगों को पता चलने वाली है। इसके अलावा दोस्तों एक और मोबाइल समाधान एम एक्शन सॉफ्ट भी लॉन्च किया गया है, ठीक है, एम एक्शन सॉफ्ट भी लॉन्च किया गया है। तो अगर आपको किसी भी जगह किसी तरह की कोई प्रॉब्लम होती है तो आप अपनी लोकेशन को टैग करके फोटो खींच करके आप यहां पर एम एक्शन सॉफ्ट में डाल देंगे तो आपको यहां पर उसका सोल्यूशन भी मिल जाएगा, ठीक है। बहुत सारे एप्लीकेशन पोर्टल लॉन्च किए गए 2023 में। आइए एक एक करके एक बार सभी को रिवाइज करते हैं। तो कंज्यूमर ऐप कहां पे लॉन्च हुआ है? यूपी में लॉन्च हुआ है। इसकी मदद से जो भी कंज्यूमर है उत्तर प्रदेश का वो बिल निकाल सकता है, बिल भर सकता है।
I start talent connect portal किसने लॉन्च किया है? राजस्थान ने। कृषि मंत्रालय ने किसान भाइयों के लिए साथी पोर्टल ऐप लॉन्च किया है। एआईएस ऐप इनकम टैक्स से रिलेटेड सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपको आयकर विभाग के द्वारा यहां पर इसे जारी किया गया है। Call before you dig app, बहुत सारे अवैध उत्खनन होते हैं उसको रोकने के लिए पीएम नरेंद्र मोदी जी ने लॉन्च किया है। आप प्रहरी ऐप को आईआईटी दिल्ली ने लॉन्च किया है। प्रहरी ऐप को बीएसएफ और गृह मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है। जल दूत एप्लीकेशन ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है। दोस्तों आज यहां पे नॉलेज फैक्ट्री में प्राचीन भारत के इतिहास के स्रोत से संबंधित प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो पहला क्वेश्चन ये रहा, ऐतिहासिक दृष्टि पर आधारित पहला भारतीय ग्रंथ कौन सा है? तो यह है राज तरंगिणी, जो कल्हड़, कल्हड़ जी के द्वारा लिखा गया है। ठीक है, सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? तो चार वेद है, ऋग्वेद सबसे प्राचीन वेद है। पुराणों की संख्या कितनी है? तो टोटल पुराणों की संख्या 18 है। मेगास्थनीज की किस रचना से चंद्रगुप्त मौर्य के राज के बारे में जान, जानकारी मिलती है? तो मेगास्थनीज यहां पर इंडिका पुस्तक उन्होंने लिखी थी, जिसके बारे में हमें चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में जानकारी मिलती है। दोस्तों यहां पर बौद्धों के प्रसिद्ध जो ग्रंथ जातक है उनकी संख्या कितनी है? 549 है। जैन धर्म के सूत्र ग्रंथ कौन-कौन से हैं? जैन धर्म के बारे में हमें किससे किससे पता चलता है? तो कल्प सूत्र, भगवती सूत्र और आचरांग सूत्र से हमें पता चलता है। चीनी यात्री फाहियान किस शासक के समय भारत आया था? तो चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वारा यहां चंद्रगुप्त द्वितीय के समय आया था। अगला प्रश्न आप सभी के स्क्रीन पर यह रहा, नौसेना स्टाफ के नए उप प्रमुख हाल ही में कौन बने हैं? Who has become the new deputy chief of naval staff? तो हमारे नौसेना स्टाफ के नए उप प्रमुख बने दिनेश त्रिपाठी। कौन बने हैं? दिनेश त्रिपाठी यहां पर नौसेना स्टाफ के नए उप प्रमुख बने हैं। यहां पर नारायण शेषाद्री आईडीआरसीएल के हाल ही में अध्यक्ष बनाए गए हैं, आईडीआरसीएल के अध्यक्ष बनाए गए। रजत कुमार जैन फिनो पेमेंट बैंक के चेयरमैन है। फिनो पेमेंट बैंक के चेयरमैन कौन है? रजत कुमार जैन है। ठीक है, दिनेश त्रिपाठी जी नौसेना स्टाफ के नए उप प्रमुख बने हैं। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे दिनेश त्रिपाठी के बारे में हम जानते हैं। तो दिनेश त्रिपाठी अब तक पश्चिम कमान का नेतृत्व कर रहे थे, मुंबई में भारतीय नौसेना का पश्चिमी कमान का नेतृत्व कर रहे थे, लेकिन अब इन्हें यहां पर वाइस स्टाफ बना दिया गया है हमारी नौसेना का। तो नौसेना का उपाध्यक्ष का जो पद है ये कब संभालेंगे? तो 4 जनवरी यानी अगले महीने 4 जनवरी को इस पद को संभालेंगे। और पश्चिमी नौसेना कमांड जो है किसको मिल जाएगा? एडमिरल एस जे सिंह संभालेंगे। किससे संभालेंगे? एडमिरल एस जे सिंह संभालेंगे। हाल ही में हुई बहुत सारी नियुक्तियां एक बार उससे भी रिवाइज कर लेते हैं। तो फिक्की के अध्यक्ष कौन बने हैं? अनीश शाह बने हैं। पश्चिम बंगाल का ब्रांड एम्बेसडर ममता बनर्जी ने बनाया है। ठीक है, और सौरभ गांगुली यहां पर पश्चिम बंगाल के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। अमेरिका के प्रशासनिक सम्मेलन में मेंबर किसे बनाया गया है? शकुंतला भाया को बनाया गया है। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पर। अगला प्रश्न आप सभी की स्क्रीन पर ये रहा। आर हरि कुमार हमारे नौसेना अध्यक्ष हैं। किस राज्य सरकार के द्वारा सीएम फेलोशिप कार्यक्रम शुरू किया गया है? CM fellowship programme has been launched by which state government? तो दोस्तों उत्तर प्रदेश राज्य के द्वारा, आप याद रखिएगा, उत्तर प्रदेश राज्य ने सीएम फेलोशिप कार्यक्रम को स्टार्ट किया है। ठीक है, अब दोस्तों ये है क्या, मैं आपको समझाता हूं, पूरा सब कुछ बताता हूं। तो सीएम फेलोशिप कार्यक्रम जो है एस्पिरल सिटी योजना के तहत लॉन्च किया गया है। एस्पिरेशनल सिटी योजना के तहत इसे लॉन्च किया गया है। ठीक है, तो दोस्तों यहां पर इसका उद्देश्य है जितने भी युवा नागरिक हैं, ठीक है, उनकी शहरी विकास योजना और जितने भी निगरानी कार्य में योगदान करने में सक्षम बनाना है। हमारे जो युवाएं हैं, हमारे जो यूथ हैं, उनको किस प्रकार से सिटी डेवलप किया जाए, उनका क्या कंट्रीब्यूशन रहेगा, तो इस सीएम फेलोशिप कार्यक्रम में उन्हें शामिल किया जाएगा और वो यहां पर सिटीज को डेवलप करने में हेल्प करने वाले हैं। यहां पर यह है सीएम फेलोशिप कार्यक्रम। ठीक है, तो दोस्तों यहां पर बहुत सारी सुविधाएं प्रदान की जाएंगी। राज्य भर के 100 ऐसे छोटे शहरों में रोजगार के नए अवसर प्रदान किए जाएंगे। जो सिटी को डेवलप किया जाएगा युवाओं के माध्यम से, सुधार किया जाएगा, अलग-अलग सुविधाएं प्रदान की जाएंगी और यहाँ पे रोजगार भी डेवलप होगा और सिटी भी डेवलप होगी। ठीक है दोस्तों, उत्तर प्रदेश राज्य से रिलेटेड current affairs आप सभी के सामने ये रहा। तो ये देखिए यूपी से रिलेटेड current affairs को यहां पर हम डिस्कस करते हैं। तो यहां पर कंज्यूमर ऐप को किसने लॉन्च किया है? उत्तर प्रदेश ने लॉन्च किया है। हॉट कुक्ड मील योजना ये किस राज्य ने लॉन्च किया? उत्तर प्रदेश ने लॉन्च किया है। आंगनबाड़ियों में जो छह साल से कम उम्र के बच्चे हैं उनको यहाँ पे गर्म खाना प्रदान किया जाएगा। ठीक है, आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट। मार्स रोवर को संचालित करने वाली पहली भारतीय कौन बनी है? Who has become the first Indian to operate a Mars rover? ठीक है, तो मार्स रोवर को ऑपरेट करने वाली अक्षता कृष्णमूर्ति बनी है, पहली भारतीय हैं जिन्होंने जिन्होंने मार्स रोवर को संचालित किया है। देखिए मार्स रोवर को नासा के द्वारा लॉन्च किया गया था, या ये कहां पर है? चंद्रमा में है। ठीक है, तो यहां पर नासा में काम कर रही हैं डॉक्टर अक्षता, आ, मैं नास, मैं चंद्रमा कह रहा हूं, मंगल ग्रह पर है। रोवर जो लॉन्च किया गया था मंगल ग्रह की लॉन्च किया गया था। तो डॉक्टर अक्षता कृष्णमूर्ति पर रोवर संचालन करने का जो काम दिया गया था, जिम्मा जो दिया गया था, इन्होंने इसे बखूबी निभाया है। अभी प्रेजेंट में NASA ISRO synthetic aperture radar के लिए ये मिशन विज्ञान चरण के प्रमुख के रूप में कार्य कर रही हैं। ये भारत की हैं और नासा में काम कर रही हैं। तो मंगल ग्रह पर जो रोवर लॉन्च किया गया था ये उसे ऑपरेट कर रही हैं, पहली भारतीय महिला है। ठीक है, अब दोस्तों नासा की बात कर लेते हैं तो नासा का फुल फॉर्म है National Aeronautics and Space Administration. 1958 में नासा की स्थापना हुई थी और वॉशिंगटन यूएसए में इसका हेडक्वार्टर है। बिल नेल्सन अभी भारत के दौरे पर आए थे, तो बिल नेल्सन यहाँ के प्रशासक हैं, ठीक है। अभी यहाँ पर अमेरिका की जो स्पेस एजेंसी नासा ने फैसला किया है कि भारतीय एस्ट्रोनॉट को वो आईएसएस पे भेजने वाले हैं, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में भेजने वाले हैं, और इन सभी जो एस्ट्रोनॉट होंगे इसरो के द्वारा चुने जाएंगे किन्हें भेजा जाना है। तो एस्ट्रोनॉट का जो चयन होगा इसरो करेगा। कौन करेगा? इसरो करेगा। चलो आइए देखते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, किस देश ने दुनिया का सबसे बड़ा प्रायोगिक परमाणु फ्यूजन रिएक्टर जेटी सिक्सटी एस का अनावरण किया है? ठीक है, Which country has unveiled world's largest experimental nuclear fusion reactor JT60? देखो जे यहां पे लिखा है तो जे से आप जापान याद रखना, जे से आप क्या याद रखना, जापान ने इसे लॉन्च किया है जेटी सिक्सटी एस ए। आइए मैं आपको न्यूक्लियर रिएक्टर दिखाता हूं। आप यहां पर न्यूक्लियर रिएक्टर देख पा रहे हैं, ठीक है। ये न्यूक्लियर फ्यूजन का काम करेगा, इससे बहुत अमाउंट में एनर्जी मिलेगी। ये दुनिया का बहुत ही एडवांस्ड एक्सपेरिमेंटल न्यूक्लियर रिएक्टर है जो कि जापान के द्वारा यहां पर इसे बनाया गया है। हालांकि जापान के साथ साथ इसमें यूरोपियन यूनियन ने यूरोपियन यूनियन ने जापान की मदद की है। यूरोपियन यूनियन और जापान ने दोनों ने मिलकर के यहां पर इसे तैयार किया है, ठीक है। तो हालांकि एक प्रकार से एक्सपेरिमेंट की तरह ये काम किया गया, लेकिन ये सफल रहा है। तो जितनी भी एनर्जी होगी, जो बिजली सप्लाई है, जो ऊर्जा है, हमें यहां पर इस न्यूक्लियर रिएक्टर से मिल सकती है। ये जरूरतों को पूरा कर सकती है, भविष्य में इंसानों की ऊर्जा संबंधी जरूरतों को ये पूरा करने वाली है, ठीक है। तो दोस्तों इसके अंदर प्लाज्मा फिट किया गया है। अब प्लाज्मा को बहुत तेजी से यहां पर चलाया जाएगा और प्लाज्मा को जो टेम्परेचर होगा दो करोड़ डिग्री सेल्सियस तक पहुंचाया जाएगा। और फिर इसके बाद न्यूक्लियर फ्यूजन होगा, यहां पर नाभिकीय संलयन होगा। दो हल्के जब नाभिक एक दूसरे से आपस में जुड़ जाते हैं तो यहां पर बहुत ज्यादा अमाउंट में एनर्जी निकलती है, इसे नाभिकीय संलयन कहते हैं। ये प्रोसेस सेम आपको कहां पे देखने को मिलती है? सूर्य पे देखने को मिलती है। जब हाइड्रोजन और हाइड्रोजन मिलते हैं तो हीलियम बनता है। तो यहां पर वही एनर्जी जो है हीट के फॉर्म में हमारे धरती तक आती है। आज का आखिरी इंपॉर्टेंट current affairs आप सभी के सामने रहा। Red Sea International Film Festival में किस भारतीय अभिनेता को हाल ही में सम्मानित किया है? ठीक है, Which Indian actor has been honoured at the Red Sea International Film Festival? तो रेड सी फिल्म फेस्टिवल किया जा रहा है और रणवीर सिंह को यहां पर Red Sea International Film Festival में सम्मानित किया गया है।
दोस्तों रेड सी फिल्म फेस्टिवल कहां पर हो रहा है? सऊदी अरब में हो रहा है। सऊदी अरब में कहां पर हो रहा है? जेद्दा शहर में हो रहा है। और जेद्दा शहर में Red Sea international film festival में यहां पर रणवीर सिंह को सम्मानित किया गया। हॉलीवुड के मशहूर एक्टर शेरोन स्टोन और फेस्टिवल प्रमुख मोहम्मद अल तुर्की ने इन्हें सम्मानित किया है। ठीक है, ये 30 नवंबर से लेकर 9 दिसंबर तक ये फेस्टिवल चलने वाला है। कहां पर चलने वाला है? सऊदी अरब में चलने वाला है। ठीक है दोस्तों, ये हो गया current affairs हमारे सारे खत्म, और अब यहां पर होगा ट्रिपल आर शुरू। ट्रिपल आर यानी repeat recall revise current affairs फरवरी महीने का। तो आप सभी अपनी यहां पर कुर्सी की पेटी बांध लीजिए, मौसम बदलने वाला है क्योंकि 10 मिनट में हम यहां पर 35 क्वेश्चन करने वाले हैं। तो सभी यहां पर देखते हैं कौन सबसे पहले उत्तर देता है। ठीक है, देखते हैं, हेल्दी कंपटीशन रखना है अपने भाइयों के बीच में। अंतरराष्ट्रीय बौद्धिक संपदा इंडेक्स में भारत को कौन सी रैंक प्राप्त है? तो भारत को यहां पर 42वीं रैंक प्राप्त है, 42 रैंक प्राप्त है। मार्कोनी पुरस्कार 2023 किसने जीता है? तो मार्कोनी पुरस्कार 2023 हरि बालकृष्णन ने जीता है। किसने जीता है? हरि बालकृष्णन ने यह पुरस्कार जीता है। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने किस देश की सदस्यता को निलंबित कर दिया है? तो एफएटीएफ ने रशिया की सदस्यता को निलंबित किया है। ठीक है, नेक्स्ट है बरिशु कन्नड़ दिमदिमावा सांस्कृतिक महोत्सव ये कहां पर किया गया है? तो दोस्तों न्यू दिल्ली में ये महोत्सव किया गया है। कहां पर? न्यू दिल्ली में ये किया गया है। सुप्रीम कोर्ट के फैसलों के लिए न्यूट्रल साइटेशन प्रणाली को किसने लॉन्च किया है? तो डी वाई चंद्रचूड़ भारत के 50वें नंबर के सीजेआई हैं, इन्होंने यहां पर इस प्रणाली को लॉन्च किया है। किस देश ने अंतरराष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन में फंसे हुए यात्रियों को वापस लाने के लिए सोयुज अंतरिक्ष यान लॉन्च किया है? तो सोयुज अंतरिक्ष यान को रशिया ने लॉन्च किया है। किसने लॉन्च किया? रशिया ने लॉन्च किया है। किस फिल्म ने छठवें Hollywood critics association film awards में सबसे बेस्ट अंतरराष्ट्रीय फिल्म का पुरस्कार जीता है? तो इस फिल्म का नाम है ट्रिपल आर। क्या नाम है इस फिल्म का? ट्रिपल आर इस फिल्म का नाम है। जिनेवा में अंतरराष्ट्रीय श्रम संगठन के बाहरी लेखा परीक्षक के रूप में किसे चुना गया है? तो जीसी मुर्मू को चुना गया है, जो वर्तमान में भारत के सीएजी हैं। कौन क्षेत्रीय भाषा में निर्णय प्रकाशित करने वाला देश का पहला हाईकोर्ट बन गया है? तो देश का सबसे पहला हाईकोर्ट यहां पर केरल हाईकोर्ट है, जिसने मलयालम भाषा में अपनी यहां पर निर्णय को प्रकाशित किया है। राष्ट्रीय प्रोटीन दिवस कब मनाया जाता है? तो हर साल 27 फरवरी को राष्ट्रीय प्रोटीन दिवस मनाया जाता है। ठीक है, ओके।
नेक्स्ट है 6 दिसंबर के Current Affairs का यहां पर हम रिवीजन करने वाले हैं। कल जो आपने Current Affairs पढ़ा था उसका यहां पर हम रिवीजन करने वाले हैं। तेलंगाना के दूसरे चीफ मिनिस्टर कौन बने हैं? तो इनका नाम है रेवंत रेड्डी। नेक्स्ट है दिनेश फर्निस का हाल ही में निधन हो गया, वह कौन थे? तो फिल्म डायरेक्टर थे, फिल्म निर्देशक थे, जिनका हाल ही में निधन हुआ है। किस देश के राष्ट्रपति विलियम सोमाई रूटो पहली बार भारत की यात्रा पर आए हैं? ये केन्या के प्रेसिडेंट हैं जो भारत की यात्रा पर आए हैं। नेक्स्ट है राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो की आंकड़ों के अनुसार महिलाओं के लिए सबसे असुरक्षित शहर कौन सा है? दिल्ली है। और सबसे सुरक्षित शहर है कोलकाता। सबसे सुरक्षित शहर है कोलकाता और सबसे असुरक्षित है दिल्ली है। भारत ने कॉप 28 में किसके इस्तेमाल रोकने पर सहमति नहीं जताई है? तो भारत ने कहा है कि हम कोयले का जो इस्तेमाल है इसको हम नहीं रोक सकते हैं, हम इसे जारी रखेंगे। इंडियन नेवी को कौन सा सर्वेक्षण पोत प्राप्त हुआ, इसका क्या नाम है? तो इसका नाम है आईएनएस संध्याक नाम है। Oxford dictionary word of the year 2023 कौन बना है? तो Oxford word of the year बना रिच। क्या बना है? रिच, एक रोमांटिक शब्द है। ग्यारहवां बांग्लादेश पुस्तक मेला कहां पर शुरू हुआ है? तो कोलकाता में ग्यारहवां यहां पर बांग्लादेश पुस्तक मेला स्टार्ट हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट है एशियाई पैरालंपिक समिति पुरस्कार समारोह में सबसे बेस्ट युवा एथलीट का खिताब किसने जीता है? तो दोस्तों यहां पर जो एशियाई पैरालंपिक्स में यहां पर शीतल देवी ने इस पुरस्कार को अपने नाम किया। किसने किया? शीतल देवी ने। IBI junior world boxing champion में भारत ने कितने गोल्ड मेडल जीते हैं? तो दोस्तों यहां पर भारत ने तीन गोल्ड मेडल जीते हैं। कितने गोल्ड मेडल जीते हैं? तीन गोल्ड मेडल जीते हैं। ठीक है, ओके। दोस्तों साइंस एमसीक्यू को यहां पर डिस्कस करेंगे और यहां पर साइंस एमसीक्यू को यहां पर हम डिस्कस करने वाले पांच महत्वपूर्ण प्रश्न साइंस से रिलेटेड। ठीक है, चलिए, एक किलो चीनी का भार आपको कहां पे ज्यादा देखने को मिलेगा? तो जब आप समुद्र तल पर होंगे, तो जब आप समुद्र तल पर होंगे तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर वहां पे बढ़ जाता है, तो वहां पे चीनी का भार भी बढ़ जाता है। ठीक है, इसीलिए जब आप पानी के नीचे जाते थे तो आपका शरीर, आपको लगता है कि आपका शरीर कितना भारी हो गया है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर की वजह से बढ़ जाता है। चिकित्सा शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? तो चिकित्सा शास्त्र के जनक यहां पर कौन है? हिप्पोक्रेटस है। कौन है? हिप्पोक्रेटस है। अरास्तु यहां पर ये जूलॉजी के हैं और बॉटनी के हैं, और यहां पर सॉरी जूलॉजी और यहां पर पूरे बायोलॉजी के हैं, और यहां पर थियोफ्रेस्टस बॉटनी के जनक कहे जाते हैं, और ये हैं हिप्पोक्रेटस। ल्यूमेन किसका मात्रक है? What is the unit of lumen? तो ल्यूमेन जो मात्रक है ज्योति फ्लक्स का है, ल्यूमिनस फ्लक्स का।
ल्यूमेन मात्रक है। हाइड्रोजन गैस से भरा गुब्बारा पृथ्वी से चंद्रमा पर अगर ले जाया जाएगा तो गुब्बारा पर क्या असर होगा? तो गुब्बारा यहाँ पे फट जाएगा। गुब्बारा क्या हो जाएगा? फट जाएगा। वहां पे बहुत ज्यादा टेम्परेचर कम है तो हाइड्रोजन मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से मिल जाएंगे, लिक्विड फॉर्म में आ जाएंगे। एक लिफ्ट एक समान वेग से ऊपर जा रही है तो उसमें व्यक्ति का भार क्या होगा? तो व्यक्ति का भार में कोई असर नहीं पड़ेगा, अपरिवर्तित रहेगा, रिमेन्स अनचेंज्ड। ठीक है, ओके दोस्तों, यहां पर 7 दिसंबर के current affairs का टेस्ट मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। 7 दिसंबर का current affairs का टेस्ट होगा। अब मैं देखता हूं कि आप लोग कितना स्कोर करते हैं, आपने कितने ध्यान से पढ़ा है। तो फुंगपुई राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? तो फुंगपुई राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों, कहां पर है ये? ये मिजोरम राज्य में है फुंगपुई राष्ट्रीय उद्यान। मिजोरम में विधानसभा सीटें कितनी है? तो मिजोरम में विधानसभा सीटें 40 हैं। फिरोजाबाद किस राज्य में है जिसका नाम चंद्रनगर हो गया है? तो फिरोजाबाद ये कहां पर है? यूपी में है। इसका नाम बदलकर क्या किया गया है? चंद्रनगर कर दिया गया है। लद्दाख में सेना की पहली महिला ऑफिसर, लद्दाख में पहली महिला सेना ऑफिसर कौन बनी है? तो लद्दाख में पहली महिला सेना ऑफिसर बनी है गीता राणा। कौन बनी है? गीता राणा बनी है। ठीक है, नेक्स्ट है, नैरोबी किस देश की कैपिटल है? नैरोबी किस देश की राजधानी है? तो केन्या की कैपिटल नैरोबी है। नेक्स्ट है अगला प्रश्न, वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2023 में भारत को कौन सी रैंक मिली है? तो भारत की रैंक इसमें 67 है। सियाचिन ग्लेशियर कहां पर आता है? तो दोस्तों सियाचिन ग्लेशियर आता है लद्दाख में। कहां पर आता है? लद्दाख में आता है। नौसेना की पहली महिला पायलट कौन है? तो नौसेना की पहली महिला पायलट है शिवांगी जोशी। क्या नाम है इनका? शिवांगी जोशी नाम है। I star talent connect portal किस राज्य में लॉन्च किया गया है? राजस्थान में इसे लॉन्च किया गया है। आईडीआरसीएल के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो आईडीआरसीएल के अध्यक्ष है नारायण शेषाद्री। कौन बने हैं? नारायण शेषाद्री बने हैं। ठीक है, ओके दोस्तों, हाँ आज का सवाल है, किस राज्य सरकार ने पंजोखरा गांव का नाम बदलकर पंजोखरा साहिब कर दिया है? इसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स पे देना है। आपको बताना है ये यह व्यक्ति कौन है और ये इन कहां पे है, किस किसको बिलोंग करते हैं, आपको बताना है कमेंट बॉक्स पर। दोस्तों जनवरी से लेके नवंबर महीने का महामैराथन अपलोड हो गया है और बहुत जल्द आपका यहाँ पर महामैराथन आने वाला जनवरी से लेके दिसंबर तक। Monthly current affairs हमने 60 भी करा दिया, 240 भी करा दिया, अक्टूबर महीने का बच गया है तो अक्टूबर महीने का आज हम करेंगे 240 क्वेश्चन। अक्टूबर महीने का नहीं हुआ, नवंबर का तो हो गया है, अक्टूबर महीने मिस हो गया था तो अक्टूबर महीने का 240 क्वेश्चन आज हम करने वाले हैं 11 बजे। ठीक है, 11 बजे करेंगे। मंथली मैगजीन हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में लॉन्च हो चुकी है, आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं Studykar Application से। Studykar Application को डाउनलोड कीजिए, ओपन करिए, ई बुक सेक्शन में जाइए, हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों मीडियम में आपको यहाँ पे क्लास मिल जाएगी और PDF class note daily current affairs की आपको यहाँ मिल जाएगी। Raja Gupta current affairs Telegram channel है जिससे आप ज्वाइन कर सकते हैं। आप इंस्टाग्राम पर मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं, मुझे मैसेज कर सकते हैं, राजा गुप्ता अंडरस्कोर ऑफिशियल, यहां पर आप मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। व्हाट्सएप चैनल और ट्विटर और फेसबुक अकाउंट से भी जुड़ सकते हैं, ठीक है।